नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। बिहार दरोगा की मुख्य परीक्षा की तैयारी जो छात्र कर रहे हैं उनके लिए रोज शाम को आठ बजे ये मॉक टेस्ट लेकर आते हैं। अगर आज ये टेस्ट मिलने में आपको थोड़ा सा विलंबता होती है तो क्षमा कीजिएगा, क्योंकि नेटवर्क का प्रॉब्लम है, अपलोड होने में टाइम लग सकता है, लेकिन अगर टाइम पे अपलोड हो गया तो आठ बजे मिल ही जाएगा आपको। चलिए दोस्तों लेकर चलते हैं आज के इन सभी प्रश्नों पे जो कि आज आपसे पूछे जाएंगे यहाँ पे, और आप लोग सभी यहाँ पे उत्तर एक एक करके दीजिएगा। हर एक क्वेश्चन का आपको उत्तर देने का मार्क्स दो नंबर मिलेगा और गलत करने का पॉइंट टू नंबर काट लिया जाएगा। तो लास्ट में कैलकुलेट करके जरूर कमेंट कीजिएगा कि आपका स्कोर कितना आ रहा है, क्योंकि अभी से ही तैयारी को जज करना यानी खुद को जांच करना कि कितनी तैयारी हमारी, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। चलिए लगाते हैं इस टेस्ट को, और आज का कट ऑफ आपका 40 नंबर फिर से रख रहा हूं, तो 40 क्रॉस करके दिखलाइए यहाँ पे जितने भी छात्र यहाँ वीडियो देख रहे हैं। जो भी मेरे भाई बंधु चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल के आइकन को दबा के, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से लगातार जा सके। सुबह के नौ बजे ये वीडियो देखना आप लोग ना भूलें। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, अलग अलग दिन अलग अलग टॉपिक्स दिए जा रहे हैं आपको, तो लगातार इस वीडियो को जरूर देखिएगा आप लोग। चलिए लेकर चलते हैं अब आपको इन सभी क्वेश्चन are पे। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय राजमार्ग योजना कब शुरू की गई। जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा अपने ग्रुप में शेयर कीजिए और फेसबुक पे भी शेयर कर सकते हैं आप लोग, जिस ग्रुप में आप लोग शामिल हैं, ताकि और भी लोग जुड़ सकें, ताकि ये गांव-गांव तक ये क्यूज पहुंच सके उन छात्रों तक जो लोग घर बैठे तैयारी कर रहे हैं इस लॉकडाउन में भी। बिल्कुल राष्ट्रीय राजमार्ग योजना की शुरुआत हुई है दोस्तों सन उन्नीस सौ पंचानवे में, याद रखिएगा। राष्ट्रीय राजमार्ग विकास प्राधिकरण स्थापना ये नाइनटीन नाइनटीन फाइव एक्ट के तहत ही इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। और नागपुर योजना थी जो कि सन 1945 से चलाया जा रहा था। कौन सा? नागपुर योजना, याद रखिएगा। चलिए वो भी संबंधित था सड़क योजना से, इसलिए मैंने बता दिया यहाँ पे आपको। और राष्ट्रीय राजमार्ग की जो कुल लंबाई है देश भर में, जी हाँ, वो मात्र दो परसेंट है अभी, ठीक है। चलिए याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं दोस्तों। पीली क्रांति का किससे संबंध है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, इसलिए क्वेश्चन रिपीट होता है ये, ठीक है। और रिपीटेड क्वेश्चन आपको स्टार मार्क लगा लीजिएगा यहाँ पे, हो सकता है कि पूछ ले। पीली क्रांति दोस्तों बिल्कुल तिलहन से संबंधित है, जिनका उत्तर बी आ रहा है आंसर बी कर लेंगे यहाँ पे, करेक्ट है उनका उत्तर। अच्छा एक क्वेश्चन यहाँ पे है कि बताइए बादामी क्रांति का नाम जानते हैं आप लोग? बादामी क्रांति वो किससे संबंधित है? बादामी क्रांति, बादामी क्रांति संबंधित है मसालों के उत्पादन से, बिल्कुल याद रखिएगा। आंसर यहाँ पे अगर पूछे कि बादामी क्रांति तो बोलिएगा मसालों के उत्पादन से, ठीक है। बाकी हरित क्रांति और श्वेत क्रांति के बारे में आपको बता चुका हूं, अनाज और दूध है क्रमशः वो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन पे चलते हैं। भारत में उत्पाद की गई परसेंटेज कॉफी निर्यात की जाती है, कितनी परसेंट जो है कॉफी निर्यात की जाती है उत्पाद किया हुआ भारत में? बिल्कुल जितना जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों जिनका उत्तर आ रहा है दोस्तों 10 प्रतिशत। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, मात्र 10 प्रतिशत ही भारत का उत्पाद किया हुआ कॉफी जो है वो निर्यात करते हैं भारत। कॉफी का सबसे उत्पादित जो हमारा शामिल है जो देश पूरे विश्व में, वो सबसे ज़्यादा ब्राजील है, याद रखिएगा। उसके बाद वियतनाम है, उसके बाद इंडोनेशिया है, फिर कोलंबिया है, उसके बाद भारत का नंबर आता है कॉफी के निर्यात में, ठीक है, याद रखिएगा। Brazil, Vietnam, Indonesia, Colombia, then India. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। दुर्गापुर इस्पात कारखाना इस किसकी सहायता से स्थापित किया गया है? चलिए आंसर कीजिएगा फटाफट। हर क्वेश्चन के लिए आपको दो से तीन सेकंड दिया जा रहा समय, यहाँ पे आंसर करके जाइएगा हर एक क्वेश्चन का। दुर्गापुर इस्पात कारखाना इसकी सहायता से किया गया है, तो आंसर कीजिएगा it's C England. जी हाँ, इंग्लैंड जो है उसकी सहायता से इसको स्थापित किया गया था। क्योंकि प्रथम पंचवर्षीय योजना जो थी उसमें भिलाई, दुर्गापुर, लिख लीजिए आप लोग लिखना चाहते हैं तो, भिलाई, दुर्गापुर और राउरकेला लोहा इस्पात कारखाना का स्थापना किया गया था। कौन? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना में जब भारत के प्रधानमंत्री बने थे और पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की गई थी, उसमें इन भिलाई, दुर्गापुर और राउरकेला इस्पात को कारखाना खोला गया था, ठीक है। चलिए याद रखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। देखिए वीडियो आप लोगों को पसंद आता है ना तो एक लाइक करके जरूर जाइएगा, है ना, ताकि आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिल सके और रोज ये वीडियो आपके लिए लेकर आ सके, ठीक है। और हम आपके साथ जुड़े हुए हैं लगातार आपके प्रीलिम्स एग्जाम से ही, जैसा कि आप लोग चेक भी कर सकते हैं चैनल पे जाके। लेकिन आप लोग मेंस में मेंस में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सके इसलिए हम लोग ये वीडियो लेकर आ रहे हैं। शायद हो सकता है कि बहुत लोग यूट्यूब पे वीडियो डाल रहे होंगे इसके रिगार्डिंग, लेकिन आप लोग के लिए लगातार हम आपके साथ जुड़े हुए हैं, इसलिए मैं बोलता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि और भी लोग हमारे साथ जुड़ सकें। किस वर्ष के बजट में जीएसटी का पहली बार जिक्र किया गया था? आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। चलिए आंसर कीजिएगा 2006 से 2007 के बजट में। जी हाँ, हम बात करेंगे इसके जीएसटी के बारे में। देखिए 2006 से 7 के बजट में जीएसटी को पहली बार जिक्र किया गया किसकी समिति के जरिए? तो केलकर समिति, एक याद होगा आप लोगों को, केलकर समिति लाया गया था कांग्रेस के द्वारा ही 2007 के आ, 2006 और 7 के काल में, ठीक है। तो ये जीएसटी की सिफारिश किया गया था और जीएसटी जो है भारत में 1 जुलाई 2017 में लागू किया गया। जी हाँ, जिसका अपोज कर रहे थी भारतीय जनता पार्टी, उसी को ये सपोर्ट करके ले आई जीएसटी को यहाँ पे, और यहाँ पे 2017 में उन्होंने अपनी सरकार में इसको लागू किया। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। राष्ट्रीयकरण से पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम क्या था? चलिए राष्ट्रीयकरण होने से पहले बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, ठीक है, तो याद रखिएगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम था इंपीरियल बैंक। नोट कर लीजिए, Imperial Bank of India. Answer क्या होगा? ई हो जाएगा दोस्तों, इंपीरियल ये बैंक है, ठीक है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया नाम था, ये याद रहेगा आपको। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुआ था? तो याद रखिएगा सन 1921 में किया गया था, ठीक है। एसबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था ये भी पूछ सकता है क्वेश्चन, तो ये उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये तीनों क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। हम किस पंचवर्षीय योजना के अंत में हैं अभी?
तो देखिए 2017 तक अगर बात करें हम, है ना, 2017 तक हम जो है 12वीं पंचवर्षीय योजना के अंत में थे, ठीक है, 2017 तक। और ये 1 अप्रैल 2012 से लेकर 31 मार्च 2017 तक का कार्यकाल था, ठीक है। और ये क्वेश्चन एक्चुअली रिपीटेड था, ठीक है, ये आया हुआ आपके एग्जाम में, बिहार एसएससी के मेंस में पूछा गया है, जो 5 फरवरी 2017 को पेपर हुआ था उसमें पूछा गया है, इसलिए मैं आपको डेट वाइज यहाँ पे चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। और अभी हम लोग पंचवर्षीय योजना कौन में है दोस्तों, जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। देखिए भारत में अभी बता दें कि कुल 12 पंचवर्षीय योजना चलाई जा चुकी है, ठीक है, और 2017 तक प्रथम पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक चला था। और भारत में अगर देखा जाए तो योजना अवकाश जो है उन्नीस सौ छाछठ से उनहत्तर के कहा जाता है, योजना अवकाश उसको कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि अभी जो है भारत हमारा कौन से पंचवर्षीय योजना में चल रहा है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, क्योंकि मैं आपको अब बता चुका 2017 तक का, तो आगे का आप बताइए जरूर यहाँ पे। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 पे चलते हैं दोस्तों। रेलवे आधारित संरचना के लिए इस समय विदेशी प्रत्यक्ष निवेश की सीमा क्या है? बिल्कुल 100% है, जी हाँ, नोट कर लीजिएगा दोस्तों, 100% है ये विदेशी प्रत्यक्ष, यानी कि जो यहाँ पे रेलवे आधारित जितनी भी संरचनाएं हो रही हैं उनमें 100% विदेशी प्रत्यक्ष निवेश कर सकते हैं। और ये 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे के उदारीकरण की घोषणा में इसको रखा गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9 पे चलते हैं। यह किस देश में व्यक्तियों की आय विषमता ज्ञात करते कराती है? चलिए, यह किस देश के व्यक्तियों के आय विषमता को ज्ञात करती है, इनमें नाम बताइएगा उन, जी हाँ, इन वक्र का। बिल्कुल याद रखिएगा ए लॉरेंज वक्र, जो लॉरेंज साइकिल है किसी भी देश की व्यक्तियों की आय विषमता को बताती है। लॉरेंज साइकिल जो है दोस्तों सन 1905 में लाया गया था, ठीक है, चलिए याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 10 पे चलते हैं। बैंक नोट प्रेस यहाँ पर है, कौन से शहर में है भाई बैंक नोट का प्रेस? बिल्कुल याद रखिएगा ये है मध्य प्रदेश का शहर Dewas. B is the right answer, note कर लीजिएगा, Dewas is the right answer, okay. अच्छा, इंडिया सिक्योरिटी प्रेस नासिक में है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। इंडिया सिक्योरिटी प्रेस अगर पूछे तो नासिक में है, ठीक है ना, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़े राज्यों में से यह नहीं है। जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़े राज्यों में कौन नहीं शामिल है, नहीं बोला गया, ठीक है। तो देखिएगा आंसर कीजिएगा, तमिलनाडु जो है वो जनसंख्या के हिसाब से चार बड़े राज्यों में शामिल नहीं है। चार बड़े राज्यों में कौन कौन है? तो उत्तर प्रदेश है सबसे पहला, महाराष्ट्र है, ठीक है, बिहार है और पश्चिम बंगाल है, ठीक है। पांचवें नंबर पे तमिलनाडु आएगा, ठीक है, 7 करोड़ की जनसंख्या, ठीक है, ठीक है, याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर निम्नलिखित में से किसका प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या सर्वाधिक है? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा, किसमें इनमें से किसका प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? चलिए आंसर कीजिएगा। यहाँ पे घनत्व पूछा गया है दोस्तों, तो आंसर सोच समझ के दीजिएगा। प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व सबसे किसका है ज्यादा इन चार ऑप्शन में? तो देखिए छोटा राज्य है तो जाहिर सी बात है, और जनसंख्या भी इस राज्य की है, चार बड़े राज्यों में सबसे इसका नाम है बिहार का, ठीक है। तो आंसर हमारा ए हो जाएगा, Bihar is the right answer. Note कर लीजिएगा, ए बिहार जो है वो जनसंख्या घनत्व के सर्वाधिक ये है, और ये 2011 की जनगणना के अनुसार आंसर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारत में सुपर कंप्यूटर जो पहले विकसित किया गया उसका नाम क्या था? भारत में सुपर कंप्यूटर जो पहले विकसित किया गया उसका नाम था दोस्तों परम 8000। जी हाँ, आंसर क्या होगा? It's a Param 8000 is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 14 पे चलते हैं। भारत में 4G सेवा प्रारंभ कब हुआ है? भारत में 4G यानी कि 4G जो आप लोग मोबाइल में यूज करने रहे अब तो ये कब शुरुआत किया गया था? देखिए बहुत लोग बोलेंगे कि ये तो जियो के आने के बाद शुरुआत हुआ था, लेकिन आंसर गलत करके आ जाएंगे आप लोग, ठीक है। 2016 नहीं मारेंगे आप लोग, ठीक है। यहाँ पे बोलेंगे आप लोग 2012। जी हाँ, B is the right answer. Bharat में 4G सेवा सबसे पहले 2012 में ही शुरुआत कर गई कर दी गई थी। 4G सेवा द्वारा संचार क्षेत्र जो है अधिक तीव्र कब आई? तो 2016 के समय आई थी, ठीक है, जियो के आने से, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर हम 15 देखेंगे कि यूके ब्रिटेन जो है, यूके जो है वो ब्रिटेन कहते हैं उसको, का शेयर मूल्य मूल्य सूचकांक क्या है, मतलब उसको क्या कहते हैं? बिल्कुल एफ टी एस ई हंड्रेड कहते हैं उसका नाम है, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा, it's F eight F T S E hundred, ठीक है, ये हमारा ब्रिटेन का शेयर मूल्यांक सूचकांक है, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे 16, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम गवर्नर, भारतीय गवर्नर। चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम भारतीय गवर्नर का नाम बताइए जल्दी से आप लोग यहाँ पे। चलिए फटाफट आंसर करेंगे यहाँ पे आप लोग, बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, आंसर हमारा क्या हो जाएगा? It's A C D Deshmukh is the right answer, A is the correct answer, ठीक है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम भारतीय गवर्नर थे सी डी देशमुख, ठीक है। चलिए, और ये आरबीआई एक्ट 1934 में लाया गया था। क्वेश्चन नंबर दोस्तों, वह विद्यार्थी जिसने रुपया का साइन डिजाइन किया वह यहाँ पढ़ रहा था कौन से यूनिवर्सिटी में? जिसने रुपए का, जी हाँ, साइन डिजाइन किया है, ये आप लोग देखते हैं ना रुपए यूं लिखा हुआ, ये कौन मतलब डिजाइन किया था? तो वो है आईआईटी बॉम्बे का छात्र जिन्होंने ये रुपया का साइन डिजाइन किया था। उनका नाम है दोस्तों उदय कुमार, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन हो सकता है पूछ लिया जाए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 17 के बाद 18 पे चलते हैं। यह कार्बन कर घोषित करने वाला प्रथम देश कौन है?
कार्बन टैक्स है ना, याद रखिएगा, कार्बन टैक्स घोषित करने वाला प्रथम देश कौन सा है ये बताना है आपको। बिल्कुल बहुत सही उत्तर कर रहे हैं अगर आप लोग उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे सी यानी कि Finland is the right answer. जी हाँ, कार्बन टैक्स यानी कि उसके कर के द्वारा कार्बन के उत्सर्जन कम करने की मदद मिलेगी, इसके लिए यहाँ पे 30% कुल कार्बन का उत्पादन कम हुआ है। जी हाँ दोस्तों, और चीन में भी 30% का कार्बन उत्सर्जन जो है कम हुआ है इसके चलते। चलिए अगला क्वेश्चन है 19, कीवी। दोस्तों कीवी एक तरह की चिड़िया है, वो कहाँ पाई जाती है? तो देखिए नाम से आप लोग थोड़ा सा पहचान जरूर मिलेगी, क्योंकि कीवी किसको कहते हैं क्रिकेट की टीमों में, तो याद रखिएगा न्यूजीलैंड की टीम को कीवी कहते हैं। C is the right answer. Kiwi एक चिड़िया का नाम है दोस्तों जो कि न्यूजीलैंड में पाई जाती है, और ये सबसे छोटा पक्षी यहाँ का हर्मिंग बर्ड होता है, ठीक है, हर्मिंग बर्ड, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों ट्वेंटी पे चलते हैं। ब्राजील की करेंसी का नाम बताइए, ब्राजील की करेंसी क्या है? बिल्कुल करेंसी से, देश के राजधानियों से, प्राइम मिनिस्टर से या प्रेसिडेंट से क्वेश्चन पूछेगा एग्जाम में, तो वहाँ पे इन सब चीज़ों को कंप्लीटली आप लोग को थ्रू आउट पढ़ना होगा। थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट पढ़िए आप लोग, स्टैटिक जीके का पार्ट पढ़िए, कम से कम घर बैठे हैं स्टैटिक जीके का वीडियो हम लोगों ने काफ़ी दे रखा अपने चैनल पे, है ना, वहाँ प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं आप सारी चीज़ें। तो आंसर कीजिएगा दोस्तों, ब्राजील की जो मुद्रा है वो रियल है, क्या है? It's be real, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा मैं पूछूँ रशिया का क्या है? तो रशिया का है रूबल, नोट कर लीजिएगा। अच्छा इंडोनेशिया का क्या है? तो इंडोनेशिया का है दोस्तों बीरर, नोट कर लीजिए, it's a bearer, okay. चलिए याद रखिएगा। और रियाल जो है आपके सऊदी अरबिया का है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 पे चलते हैं। कौन महलों का शहर कहलाता है? महलों का शहर किसको कहते हैं? महलों का शहर। चलो दोस्तों आंसर कीजिएगा यहाँ पे 21 का आंसर, बिल्कुल जिनका उत्तर यहाँ पे आ रहा है बिल्कुल बहुत सही, Kolkata is the right answer, B is the right answer, note कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं 22 दोस्तों, किसे अच्छे समय का राजा कहा जाता है? अच्छे समय का राजा कहा गया है इनको, भाई जल्दी से बताइएगा यहाँ पे। जी हाँ 22 का आंसर करेंगे यहाँ पे दोस्तों जल्दी से, विजय माल्या को, नोट कर लीजिएगा, अच्छे समय का राजा के नाम से उपाधि दी गई है इनको, और ये इनको चोर भी कहा गया है जब ये भारत का पैसा लेकर भागे हैं, ठीक है, भारत का पैसा घपला घोटाला करके भागे हैं यहाँ से, तो ये भारत के सबसे मतलब सबसे कह सकते हैं जीके में क्वेश्चन पूछा गया था हाल ही में किसी परीक्षा में कि देश का सबसे प्रख्यात चोर कौन है, उसका नाम था विजय माल्या है, ठीक है, याद रखिएगा, इनको रिस्पेक्ट देने की जरूरत नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 पे चलते हैं। यह मुंबई की प्रथम परखनली शिशु थी और 2016 में इन्होंने एक शिशु को जन्म दिया है।
चलिए 23 का आंसर कीजिएगा दोस्तों। बिल्कुल हर्षा। जी हाँ, हर्षा जो है मुंबई की प्रथम परख नली शिशु थी और 2016 में इन्होंने एक शिशु को जन्म दिया है। जी हाँ, इसका पहला परीक्षण मुंबई में ही हुआ था, जो कि परख नली के दरवाजा ट्यूब बेबी कहते हैं ना उसको, तो उसमें पहला परीक्षण हुआ था 2016 में भारत में, और ये हर्षा के नाम से जानी गई थी। ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 24 पे चलते हैं। इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला का पायलट कौन था? इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट कौन थी? आंसर कीजिएगा 24 का। बिल्कुल, इंडियन एयरलाइंस की प्रथम महिला पायलट थी दुर्वा बनर्जी। नोट कर लीजिएगा, it's a Durba Banerjee. ये क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में, इसलिए मैं बता चुका हूँ आपको, बिहार एसएससी में ही पूछा गया ये प्रश्न। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 का करते हैं। किनको महामना कहा गया है? महामना, जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, महामना मालवीय को कहा गया है, पंडित मदन मोहन मालवीय को, जो कि सन 1915 में हिंदू महासभा की स्थापना भी की है इन्होंने। और मालवीय जी ने सेंट्रल स्कूल को फरवरी दो हज़ार उन्नीस सौ सोलह में बीएचयू में बदल दिया था, जो इसके संस्थापक भी माने जाते हैं पंडित मदन मोहन मालवीय। आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये, याद रखिएगा। क्वेश्चन 26 पे चलते हैं। सर्वप्रथम भारतीय अभिनेत्री कौन थी जो कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से नवाजी गई? चलिए उनका नाम बताइए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है ना, ये आपको फिल्म जगत में उनके सर्वश्रेष्ठ और उत्कृष्ट जितने भी कार्य थे उनके आने, उनके जीवन के, उनके लिए ये दिया जाता है दादा साहेब फाल्के अवार्ड। तो महिलाओं में ये मिला है अभिनेत्रियों को सबसे पहले किसको, ये बताना है आपको। बिल्कुल, इनका नाम है देविका रानी। जी हाँ दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, सर्वप्रथम भारतीय अभिनेत्री देविका रानी जिन्हें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया था। और देविका रानी को उन्नीस सौ उनहत्तर में पुरस्कार ये मिला था। कब मिला था? 1969 में ही, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 पे चलते हैं। यह हिंदी साहित्य के एक प्रसिद्ध आलोचक थे। कौन दोस्तों, जल्दी से उनका नाम बताइएगा। बिल्कुल, यह हिंदी साहित्य के एक प्रसिद्ध आलोचक थे, उनका नाम क्या है दोस्तों? जी हाँ, A Namvar Singh. A Namvar Singh is the right answer, note कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 28, पद्मावत को लिखने वाले कौन थे? पद्मावत किनकी लिखित रचना थी, जल्दी से बताइएगा आप लोग। बिल्कुल, इनके ऊपर अभी हाल ही में एक मूवी भी बनी है, ठीक है। तो पद्मावत जो है दोस्तों जायसी के द्वारा लिखा गया था। सी जिनका उत्तर आ रहा है यहाँ पे करेक्ट कर रहे हैं। और 1541 में यहाँ पे माफ कीजिएगा, पद्मावत जो है अवधी भाषा में लिखी गई पुस्तक थी, ठीक है, अवधी भाषा में लिखी गई थी। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों 29, गेम ऑफ थ्रोन्स के लेखक कौन है? चलिए क्वेश्चन पुस्तकों से भी रहेगा और स्टैटिक का पार्ट है ये सब, ये एग्जाम में आपके रहेंगे बिल्कुल। जितने भी बिहार दरोगा के मेंस के एग्जाम हुए हैं अभी तक, वहाँ पे क्वेश्चन रहे हैं, स्टैटिक का ये पार्ट रहा है, पुस्तकों के नाम याद रखने होंगे। तो जो इंपॉर्टेंट पुस्तक है वो तो मैं आपको लगातार बता ही रहा हूँ। उसके अलावा आपको एक स्टैटिक जीके का पूरा वीडियो दे रखा है, आप जाके चेक कर सकते हैं प्लेलिस्ट में पुस्तक और उसके लेखक, उसको जरूर देख लीजिएगा आप लोग, उसका पीडीएफ भी दे दिया मैंने आपको।
चलिए आंसर कीजिएगा यहाँ पे गेम ऑफ थ्रोन्स के लेखक हैं दोस्तों A George Martin is the right answer. जी हाँ, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे थर्टी, इंडिया आफ्टर गांधी के लेखक कौन है? इंडिया आफ्टर गांधी, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है आपके एग्जाम में, तो स्टार मार्क जरूर लगा लीजिएगा। बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर होगा रामचंद्र गुहा जो हैं इंडिया आफ्टर गांधी के लेखक हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं, किनका जेल का कमरा एक पर्यटक स्थल बन गया था? चलिए इनमें से किनका था जो कि जेल का कमरा जो था एक पर्यटक स्थल बन गया था? याद रखिएगा ए यानी कि वीर सावरकर का। जी हाँ, वीर सावरकर का जेल का कमरा जो था एक पर्यटक स्थल बन चुका था। ठीक है, हमारी जेल की डायरी एक पुस्तक थी जो कि जयप्रकाश नारायण ने लिखी थी। ठीक है, और वी डी सावरकर को आप याद रखिएगा पोर्ट ब्लेयर के सेल्यूलर जेल में इनको रखा गया था। ठीक है, इतनी सारी चीज़ें काफ़ी हैं इनके बारे में यहाँ पे, और इसको याद रखिएगा तीनों चीज़ें। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि किसने ईमेल के लिए एट द रेट जो हम लोग लगाते हैं एट द रेट चिन्ह चुना था, चलिए उनका नाम बताइएगा। किसने ईमेल में, ईमेल में आप लोग देखते हैं लगाते हैं एट द रेट, जैसे कि आपका email at the rate Gmail dot com है ना, तो एट द रेट का चिन्ह किसने चुना था? तो उनका नाम है, जी हाँ बिल्कुल, अगर आप उत्तर यहाँ पे कर रहे हैं दोस्तों ए यानी कि रे टॉमलिंसन, नोट कर लीजिएगा, इट्स ए आंसर हो जाएगा Ray Tomlinson. Okay, right answer. Question number thirty three पे चलते हैं। किस किस बैंक ने अपने कर्मचारियों को घर से बैंक से सर्विस अभिगम करने की इजाज़त दी है? चलिए ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है। तो घर से भी बैठे बैठे आप काम कर सकते हैं अगर आप इस बैंक में कार्य करते हैं तो। वो है आईसीआईसी बैंक। सबसे पहले ये कर्मचारियों को घर से बैंक की सर्विसेज अभिगमन करने का इजाज़त दे चुकी है। ठीक है, उसके बाद आरबीआई के, आईसीआईसीआई के बाद एसबीआई जो है भी ऐसा करने वाली थी, लेकिन इस पर रोक लगाया गया क्योंकि ये सरकारी बैंक में थी। और एसबीआई जो है भारत का सबसे बड़ा व्यावसायिक बैंक है, ये आपको पता होना चाहिए। आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, आईसीआईसीआई। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि यह लेखक या लेखिका का जन्म बिहार में हुआ था, उनका नाम बताइए, कौन से हैं वो? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, ये हैं, नोट कर लीजिएगा। आंसर क्या होगा? इट्स अ डी, जी हाँ, इट्स ए, माफ कीजिएगा, it's a Phanishwar Nath Renu. Answer हमारा क्या हो जाएगा? फणीश्वर नाथ रेणु जो थी, जिनका जन्म हुआ है बिहार में। ठीक है, इनका भारत के प्रथम आंचलिक उपन्यासकार के नाम पे इनको जाना जाता है। ठीक है, जिनका जन्म यहाँ पे हुआ है। और इनका जो फेमस उपन्यास था मैला आंचल, जी हाँ जरूर पढ़िएगा अगर कभी पढ़ने का समय मिला तो, बहुत फेमस था। जी हाँ, और ये जिला पूर्णिया के रहने वाली हैं। ठीक है, फणीश्वर नाथ रेणु। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों थर्टी फाइव, बिस्मिल्लाह खान किस साज के बजाने के लिए, यानी कि इनका जो संगीत वाद है वो कौन सा है?
बिस्मिल्लाह खान को हम लोग जानते हैं दोस्तों, बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग। अगर डी सहनाई उत्तर कर रहे हैं, जी हाँ, जिनका उत्तर डी आ रहा है वो बिल्कुल सही कर रहे हैं। ये वाद्य यंत्र है इनका सहनाई, जो कि ये बजाते हैं। बिस्मिल्लाह खान को 2001 में लता मंगेशकर के साथ साथ भारत रत्न भी दिया गया था, ठीक है। तो भारत रत्न बिस्मिल्लाह खान कहना यहाँ पे उचित होगा, ठीक है। जिनके साथ साथ लता मंगेशकर को जी को भी यहाँ पे 2001 में भारत रत्न से नवाजा गया था। क्वेश्चन नंबर 36 पे चलते हैं। यह गायन शैली नवाब वाजिद अली शाह के दरबार से शुरू हुई है। आंसर कीजिएगा दोस्तों। बिल्कुल, यह गायन शैली नवाब वाजिद अली शाह के दरबार से शुरू हुई है। कौन सी? तो बिल्कुल आंसर क्या करेंगे यहाँ पे? जी हाँ, ठुमरी। देखिए इसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो दे चुका हूँ इन सभी के ऊपर, तो ये सारे स्टैटिक वीडियो जाके आप लोग देखिए, वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट दिए गए हैं आप लोगों को, ठीक है। आंसर क्या करेंगे? It's C, thumri is the right answer. Okay, चलिए, ठुमरी एक गायन शैली है दोस्तों जिसका संबंध लखनऊ घराने से है, ठीक है। चलिए याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे चलते हैं। स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। बिल्कुल सन 1923 में किया गया था इस पार्टी का स्थापना। स्वराज पार्टी की स्थापना पंडित मोतीलाल नेहरू ने किया था सन 1923 में। जी हाँ, पंडित नेहरू ने किया था, मोतीलाल नेहरू ने किया था, ठीक है। कब? 1923 में। 38 पे चलते हैं। लेखक या लेखिका हैं जो कि अंग्रेज के बजाय इटालियन में लिखते हैं, लिखती हैं। चलिए आंसर कीजिएगा 38 का यहाँ पे दोस्तों। बिल्कुल आंसर क्या होगा? ए, झुम्पा लाहिड़ी। नोट कर लीजिएगा, झुम्पा लाहिड़ी नाम है इनका, और ये इटालियन में पुस्तक लिखती है, जिससे इनका फेमस पुस्तक है द नेमशेक या इंटरप्रेटर ऑफ द मेलोडीज, ये इनके फेमस पुस्तकें हैं। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 39, चलिए, किनकी आत्मकथा the best of my life है? किनकी आत्मकथा the best of my life है? जल्दी से आंसर कीजिएगा। The best of my life जो है ये क्रिकेटर है युवराज सिंह, उनकी ये लिखित आत्मकथा है, ठीक है, याद रखिएगा। मैन ऑफ द सीरीज मिला था इनको 2011 के विश्व कप में। उनके बाद ये कैंसर से जूझे थे, जिसके दौरान ही ये अपनी आत्मकथा के ऊपर लिखे भी थे पुस्तकें, ठीक है। युवराज सिंह का है पुस्तक the best of my life. चलिए question A is the right answer है इसका 39 का। 40 का आंसर कीजिएगा दोस्तों, अमर्त्य सेन को किसके लिए नोबेल पुरस्कार मिला है? अमर्त्य सेन, देखिए ये फेमस हैं, यहाँ पे एक अर्थशास्त्री हैं, नोट कर लीजिएगा। आंसर बी हो जाएगा, जिनका भी उत्तर बी आ रहा है करेक्ट कर लीजिएगा। अर्थशास्त्र के लिए इनको नोबेल पुरस्कार दिया है। कब दिया गया था दोस्तों ये पता है आपको? कब दिया गया था आंसर पता है आपको? ये पूछता है क्वेश्चन एग्जाम में, ठीक है, तो याद लिख लीजिएगा आप लोग यहाँ पे 1998 में दिया गया था। अमर्त्य सेन को कब दिया गया था? तो नोबेल पुरस्कार तो 1998 यानी कि उन्नीस सौ अंठानवे में इनको दिया गया था। ये पश्चिम बंगाल के निवासी हैं, ये आप याद रखिएगा अमर्त्य सेन। चलिए क्वेश्चन नंबर 41 दोस्तों, छाऊ बिहार का एक लोक नृत्य है, इसके अलावा और कहाँ इसको नृत्य गान नृत्य में शामिल किया गया है?
छाऊ, देखिए छाऊ जो है बिहार के अतिरिक्त पश्चिम बंगाल राज्य में लोक नृत्य फेमस है। छाऊ जो नृत्य है झारखंड उड़ीसा का भी लोक नृत्य बताया गया है, ठीक है। तो बिहार के कुछ लोक नृत्य इसमें है, धुमकड़िया, कीर्तनिया, कीर्तन, जट जाटनी, ठीक है, ये सारे हैं। तो उनमें से एक है दोस्तों यह पश्चिम बंगाल। यहाँ पे अगर उत्तर झारखंड भी रहता तो वो भी आंसर लगता, लेकिन यहाँ पे पश्चिम बंगाल सिर्फ है, तो ये आंसर सही होगा, A is the right answer. 42 का आंसर कीजिएगा, भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के लिए नीति निर्देशक करने वाले तत्वों को उल्लेखित करता है? बिल्कुल आंसर कीजिएगा डी, चौथा भाग चार का संबंध नीति निर्देशक तत्वों से है। भाग चार में आपको बता दें दोस्तों यहाँ पे कि नीति निर्देशक तत्वों के सारे वो तथ्य बताए गए हैं हमारे संविधान में, ठीक है। अच्छा, भाग एक से लेकर चार के बीच में ना संघ और प्रदेश के बारे में विषयों में यहाँ पे संविधान में चीजें लिखी गई हैं, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, आर्टिकल एक से लेकर चार के बीच में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे 43, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं के लिए उल्लेखित करती है? भारतीय संविधान की कौन सी यहाँ पे अनुसूची है जो कि भारतीयों के लिए भाषाओं के लिए अनुसूचित करती है? देखिए क्वेश्चन का पैटर्न जो है हम लोग लेकर आ रहे हैं आपके लिए हर एक टॉपिक से, जहाँ ज्योग्राफी, हिस्ट्री, स्टैटिक जीके या फिर करंट अफेयर, हर एक टॉपिक से चीज़ें जुड़ी हुई हैं। तो आप लोगों को बस इतना करना है कि रेगुलर एक, एक टेस्ट जरूर हमारे साथ जुड़कर देना है शाम को आठ बजे और सुबह में नौ बजे, ठीक है। इतना जरूर कीजिएगा अगर आप अच्छे से तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। बाकी दिन भर आप लोग घर में बैठ के थ्योरेटिकल चीज़ पढ़िए, मैथ्स पढ़िए, रीजनिंग पढ़िए, क्योंकि वो सारी चीज़ें भी आप लोग के मेंस में पूछे जाएंगे एग्जाम में। तो यहाँ पे आंसर क्या करेंगे आप भाई, जल्दी से आंसर कर दीजिएगा। बिल्कुल आंसर बी हो जाएगा दोस्तों, अनुसूची आठ में भाषाओं का उल्लेखन किया गया है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर 44, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्ष तक राष्ट्रपति रहे हैं? देखिए इनको दो बार कार्यकाल दिया गया था राष्ट्रपति का, ठीक है। तो ये कुल जो है आ, ऐसा नहीं कि सिर्फ दस साल रहे हैं, ये बारह साल रहे हैं, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बारह वर्षों तक राष्ट्रपति रहे हैं। ये आप सबसे ज़्यादा दिन तक रहने वाले राष्ट्रपतियों में से एक हैं। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से तेईस मई उन्नीस सौ बासठ तक, ठीक है, याद रखिएगा। भारत के राष्ट्रपति पद को सुशोभित किया और प्रथम राष्ट्रपति थे जो कि बिहार से ये आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 पे चलते हैं। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव पद्धति का स्रोत किस देश को संविधान दिया गया है, देश का संविधान कहा गया है? तो भारतीय संविधान में यहाँ पे राष्ट्रपति चुनाव की पद्धति को जो स्रोत माना गया है दोस्तों, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में भी आपके पूछा गया है, बीपीएससी में ही पूछा गया है, ठीक है। तो आंसर क्या करेंगे यहाँ पे, it's a C, Ireland से ये लिया गया है दोस्तों, ठीक है। ये स्रोत कहाँ माना जाता है, तो आयरलैंड के स्रोत माने गए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 पे चलते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ से मैं पूछूंगा, अगर देखिए पॉलिटिक्स से जुड़े हुए चीज़ें हैं तो यहाँ पे पूछना जो बनता है, और मैं बता भी चुका हूँ यहाँ पे, जो हमारा उच्चतम न्यायालय का शक्ति एवं अधिकार है उसके, या उपराष्ट्रपति पद है, या वित्तीय आपातकाल का, ठीक है, तो ये हमारे किस संविधान से लिया गया है, मतलब किस देश का संविधान से इसको जोड़ा गया है?
उच्चतम न्यायालय या शक्ति या अधिकार जो या फिर उपराष्ट्रपति पद या फिर वित्तीय आपातकाल की अगर कभी भी बात हो तो यूएसए यानी कि अमेरिका का नाम लीजिएगा आप लोग, ठीक है। और अगर पूछे कि गणतंत्र, स्वतंत्रता, समानता, बंधुता, ये चार चीज के बारे में पूछे कि किस देश के स्रोत माने जाते हैं ये, तो गणतंत्र, स्वतंत्रता, समानता और बंधुता, ये चारों जो हैं फ्रांस के संविधान का स्रोत होता है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 पे चलते हैं। लोकसभा के कितने सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं? बिल्कुल ये बहुत बार बता चुका हूं, आंसर आपको दे दो करते हैं। लोकसभा में दो सदस्य को राष्ट्रपति जो है वो मनोनीत करता है, ठीक है। यदि लोकसभा में जो आंगल भारतीय होते हैं या उचित प्रतिनिधि होते हैं नहीं हो पाते हैं तो आंगल प्रतिनिधियों को, भारतीयों को यहाँ पे मनोनीत कर सकते हैं आर्टिकल तीन सौ तीन सौ इकतीस के तहत, ठीक है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अच्छा, लोकसभा का गठन किस आर्टिकल के तहत होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में बीपीएससी में, तो बीपीएसएससी में भी पूछ सकता है, यानी कि दरोगा की परीक्षा में भी पूछ सकता है ये। तो लोकसभा का गठन जो है आर्टिकल ए एट्टी वन के तहत हुआ है, ठीक है, जी हाँ, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 47, किसने सरकार को 1950 में सर्वोदय योजना के प्रस्तुत किया है? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों। बिल्कुल C is the right answer, Jayaprakash Narayan ने, याद रखिएगा 1950 में। अगला क्वेश्चन दोस्तों 48, यह भारत के साथ सबसे कम स्थलीय सीमा बांटती है, यानी कि सबसे कम स्थल जो है सीमा को शेयर करता है भारत के साथ कौन सा? सबसे ज्यादा तो देखिए बांग्लादेश करता है, ठीक है, याद रखिए। और सबसे कम जो है वो म्यांमार करता है, बिल्कुल जिनका उत्तर डी आ रहा है बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हैं आप लोग, ठीक है। म्यांमार जो है दोस्तों मात्र चौदह सौ अंठावन किलोमीटर तक ही ये भारत का सीमा को शेयर करता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 49, कर्क रेखा किस राज्य से मध्य से होकर नहीं गुजरती है? नहीं का बोला गया है तो यहाँ पे कर्क रेखा में बिहार जो है वो नहीं आता है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग इसमें। और बाकी ये तीनों राज्य आते हैं, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा और झारखंड। क्वेश्चन नंबर 50, ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? जल्दी से आंसर करेंगे। बिल्कुल उत्तर अगर आप कर रहे हैं यहाँ पे दोस्तों इसको कहिएगा, ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जमुना कहते हैं, जमुना, यमुना नहीं, जमुना, ठीक है। और गंगा को बांग्लादेश में क्या कहते हैं? तो पद्मा कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। गंगा को पद्मा और बांग्ला ब्रह्मपुत्र को जमुना कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 51, विकर मूलतः होते हैं, क्या होते हैं ये? बिल्कुल ये प्रोटीन होते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। विकर मूलतः क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। प्रोटीन एक क्या होता है? तो जटिल कार्बनिक यौगिक होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 52, मायोपिया के रोगों रोगी किसके निवारण के लिए चाहिए? अच्छा, यहाँ पे मायोपिया जो रोग है वो किससे संबंधित है हमारे शरीर के?
तो याद रखिएगा आंखों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा अवतल लेंस का उपयोग करने के लिए ये निवारण करते हैं लोग, ठीक है, निवारण के लिए अवतल लेंस का उपयोग करते हैं, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 53, सापेक्षित आर्द्रता नापी जाती है किसमें दोस्तों? ये बता चुका हूँ क्वेश्चन, जल्दी से आंसर कीजिएगा। और ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके बीपीएससी में ही, और ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में आपके। सापेक्षित आर्द्रता जो दोस्तों आंसर कीजिएगा हाइग्रोमीटर में मापी जाती है, ठीक है। अच्छा, हाइड्रोमीटर में क्या मापी, हाइड्रो हाइड्रोमीटर हाइड्रोमीटर से क्या मापी जाती है? बिल्कुल, ये द्रवों की अपेक्षिता मापता है, ठीक है, द्रवों का, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 54, किस प्रकार की तरंग दैर्घ्य सबसे कम होती है? किस प्रकार की सबसे तरंग दैर्घ्य सबसे कम होती है? जल्दी से आंसर कीजिएगा। बिल्कुल बैगनी is the right answer, D is the correct answer. सबसे ज्यादा लाल होती है, सबसे ज्यादा होती है, और कम बोले तो बैगनी, ठीक है, वॉयलेट। क्वेश्चन नंबर 55, कार्य का मात्रक क्या होता है? देखिए बहुत आसान प्रश्न है, लेकिन समझने में फेर हो सकता है अगर आपका जो ऑप्शन है वो कुछ बदल कर दे दे तो, ठीक है। यहाँ पे तो ऑप्शन जरूर लगा देंगे कि कार्य का मात्रक जूल होता है, ठीक है, लेकिन यही अगर आपको इनके एसआई मात्रक को आ, मार्क्स में दे दे, यानी कि जो चीज़ें हैं आपकी मात्रक के रूप में बता के दे दे तो गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए याद रखिएगा, थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा इन सब चीज़ों का। चलिए क्वेश्चन नंबर 56, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? ये भी क्वेश्चन बता चुका हूँ। बिल्कुल फिजिक्स के सारे जो टॉपिक है वो मैं आपको लगभग कवर अप करा चुका हूँ सुबह वाले 9 बजे की क्लास में। आप लोग वहाँ अगर नहीं जुड़ रहे हमारे साथ तो जुड़िए, और शाम को ये 8 बजे का वीडियो जरूर देखिए, और ऐसे वीडियोस को कम से कम एक लाइक तो बनता है आप लोग का, है ना। तो प्रकाश वर्ष की दूरी की इकाई होती है दोस्तों, जी हाँ दूरी की इकाई होती है, ये आप ध्यान रखिएगा। अच्छा मैं पूछूं बल का तो आप बोलेंगे न्यूटन होता है सर। अगर मैं पूछूं प्रेशर यानी कि दाब का तो आप बताएंगे वहाँ पे पास्कल होता है। तो ये सारी चीज़ें आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। छोटी छोटी क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं एग्जाम में। कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, नहीं बोल दिया गया है, ध्यान में आंसर कीजिएगा। यहाँ पे विद्युत चुंबकीय तरंगें नहीं है तो आंसर कीजिएगा सी दोस्तों, ध्वनि इज द राइट आंसर. चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे प्लांक नियतांक का मान जूल सेकेंड में है। प्लांक प्लांक नियतांक का मान मान जो है वो जूल सेकेंड में है। चलिए आंसर कीजिएगा 58 का D, 6.63 into ten to the power minus thirty four लिखा गया है ये, ठीक है, नोट कर लीजिएगा आप लोग। चलिए 59, हल्दी पौधे के किस भाग में प्राप्त होता है? हल्दी पौधे के, जी हाँ बिल्कुल सही उत्तर कर रहे हैं आप लोग, ये तना के रूप में होता है, ठीक है, तना में पाया जाता है, ठीक है। चलिए और आज का आखिरी प्रश्न है दोस्तों कि श्वेत रक्त कणिकाएं कितने प्रकार की होती हैं? तो डब्ल्यूबीसी जो है हमारे शरीर में दोस्तों 5 प्रकार की होती है, ये लिख लीजिएगा, आंसर सी हो जाएगा। जी हाँ, डब्ल्यूबीसी को हम लोग क्या कहते हैं तो ल्यूकोसाइटस कहते हैं इसको, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकते हैं एग्जाम में।
तो आज के इस 60 क्वेश्चन में आपने कितने उत्तर सही किए ये हमें कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताइए और कितना सही हुआ आपका, ठीक है। और वीडियो को यार एक लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के ग्रुप में भी, ताकि हम उनके साथ जुड़ सके और उनके घर तक पहुंच सके, उनके हाथों में जो चीज, जो लड़के घर बैठे तैयारी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं अपनी, ठीक है, उनका सहयोग कर सके। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।